बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
नमस्कार, राशि चक्र में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं प्रवीण मिश्र। आइए जानते हैं 13 अप्रैल 2022 का दिन आपका कैसा बीतेगा। सबसे पहले बात करते हैं पंचांग की। 13 अप्रैल 2022 दिन बुधवार, चैत्र मास चल रहा है, शुक्ल पक्ष है, द्वादशी तिथि है। मघा नक्षत्र रहेगा नौ बजकर सैंतीस मिनट तक, फिर पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र शुरू हो जाएगा। चंद्रमा सिंह राशि में है, भगवान सूर्य मीन राशि में है। विजय मुहूर्त का आज समय होगा दोपहर दो बजकर तीस मिनट से दोपहर तीन बजकर इक्कीस मिनट तक। जो भी आपको शुभ काम करना है, जरूरी काम करना है, महत्वपूर्ण काम करना है, वो विजय मुहूर्त में करना चाहिए ताकि कार्यों में विजय मिले, कार्यों में सफलता की प्राप्ति हो। राहु काल का समय होगा दोपहर बारह बजकर बाईस मिनट से दोपहर एक बजकर अट्ठावन मिनट तक। राहु काल शुभ नहीं माना जाता है, इसलिए राहु काल में कोई भी जरूरी काम, महत्वपूर्ण काम ना करें, क्योंकि राहु काल में किए गए कार्यों के असफल होने की संभावना ज़्यादा होती है। दिशा शूल है उत्तर दिशा, तो उत्तर दिशा की ओर लंबी दूरी की यात्रा ना करें। लेकिन यदि आप डे टू डे वर्क के लिए हर दिन उत्तर दिशा की ओर जाते हैं तो जा सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं राशिफल का सिलसिला। सबसे पहले बात मेष राशि की। मेष राशि वालों की योजनाएं सफल होंगी, मेहनत का अच्छा फल प्राप्त होगा, सरकार से संबंधित काम बनेंगे, संतान से सुख प्राप्त होगा। शुभ रंग केसरिया। उपाय, पक्षियों को दाना खिलाएं तो आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। वृष राशि। वृष राशि वालों के घर में सुख शांति बढ़ेगी। कोई भी बड़ा फैसला घर वालों की सलाह से करें तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। यात्रा से लाभ होगा, रुके हुए काम पूरे होंगे। शुभ रंग आसमानी। आज आसमानी रंग की ड्रेस पहनेंगे तो आपका लक और बढ़ जाएगा। उपाय क्या करें? गायत्री मंत्र का 108 बार जाप करें तो आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले पूरे उत्साह से आज अपना काम करेंगे। धन लाभ के रास्ते मिथुन राशि वालों के लिए बनेंगे। मित्रों से मुलाकात होगी, मन की चिंता दूर होगी। शुभ रंग सी ग्रीन। उपाय, भगवान गणेश की आरती करके दिन की शुरुआत करें तो आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। कर्क राशि। करियर को आगे बढ़ाने के अवसर कर्क राशि वालों को प्राप्त होंगे। धन प्राप्ति के लिए प्रयास बढ़ाना होगा। समाज में आपका मान यश और बढ़ेगा। घर में कलह ना बढ़ने दें। शुभ रंग गुलाबी। उपाय, किसी गरीब को हरे फल का दान करें तो आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। करियर में उन्नति के अवसर और प्राप्त होंगे और आपकी इच्छा पूर्ण होगी।
सिंह राशि। सिंह राशि वालों को परेशानियों से छुटकारा मिलेगा, नए निवेश से लाभ होगा, काम को लेकर व्यस्तता रहेगी, जल्दबाजी में कोई भी फैसला करने से बचना होगा। शुभ रंग हल्का पीला। उपाय, देसी गौ माता को रोटी खिलाएं तो आपके लिए बहुत शुभ होगा। कन्या राशि। कन्या राशि वालों के खर्चों में बढ़ोतरी होगी, लंबी दूरी की यात्रा से बचना होगा, सेहत का ख्याल रखना होगा, विदेश से संबंधित काम में सफलता प्राप्त होगी। शुभ रंग हल्का हरा। उपाय, भगवान गणेश की पूजा करें, इसके बाद दिन की शुरुआत करें तो आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। तुला राशि। तुला राशि वालों के लिए धन लाभ का योग है। बेरोजगारों को नई जॉब के ऑफर मिलेंगे। व्यापार में उन्नति के योग बन रहे हैं। स्वभाव में चिड़चिड़ापन ना बढ़ने दें, विनम्र होकर के अपना काम करना होगा। शुभ रंग क्रीम। उपाय, किसी गरीब को एक किलो आटे का दान करें तो आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वालों को कार्य क्षेत्र में तरक्की प्राप्त होगी, ऐसे योग बन रहे हैं। नौकरी में प्रमोशन मिलेगा, यात्रा से लाभ होगा, आर्थिक स्थिति में सुधार होगा। शुभ रंग हल्का लाल। उपाय, देसी गौ माता को चारा खिलाएं तो आपके लिए बहुत शुभ होगा। धनु राशि। धनु राशि वालों को भाग्य का साथ मिलेगा, आपका मान सम्मान बढ़ेगा, अधूरे काम पूरे होंगे, कहीं दूर से शुभ समाचार प्राप्त होगा। शुभ रंग पीला। उपाय, भगवान गणेश की आरती करके दिन की शुरुआत करें तो आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। मकर राशि। किसी नई योजना पर काम शुरू होगा, अनजान लोगों से मीटिंग होगी, अपने खर्चों को कंट्रोल में रखना होगा, रिश्तेदारों से मतभेद हो सकता है। शुभ रंग आसमानी। उपाय, किसी गरीब को भोजन कराएं तो आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों की मन की चिंता दूर होगी, जीवन साथी से सहयोग मिलेगा, आर्थिक स्थिति में सुधार होगा, नए अवसर आपको मिलेंगे, उनका लाभ उठाना होगा। शुभ रंग हल्का हरा। उपाय, गायत्री मंत्र का तुलसी की माला से 108 बार जाप करें तो आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। मीन राशि। मीन राशि वालों को शत्रुओं पर विजय प्राप्त होगी, संघर्ष के बाद धन मिलेगा, उधार लेन देन से बचना होगा, सेहत का ख्याल रखना होगा। शुभ रंग पीला। उपाय, किसी गरीब को हरे फल दान करें तो आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। राशि चक्र में आज बस इतना ही। कल फिर होगी आपसे मुलाकात। आपका दिन बहुत शुभ हो। नमस्कार।